नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDA और आप देख रहे हैं National Dastak। किस तरीके से बहुजन छात्रों पर अत्याचार किया जाता है, आपको याद होगा रोहित वेमुला, आपको याद होगा पायल तड़वी और आपको याद होगा दर्शन सोलंकी। इन लोगों के साथ क्या-क्या नहीं हुआ और इन लोगों ने दुनिया को अलविदा कह दिया। लेकिन एक नया मामला सामने आया है। डीयू के प्रोफेसर laxmanyadav हैं, उन्होंने लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा है। उन्होंने लिखा, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय Wardha के प्रशासनिक भवन के सामने बीते तीन दिनों से एक दलित शोध छात्र अपने पीएचडी शोध प्रबंध के मूल्यांकन के लिए धरने पर बैठा हुआ है और उनकी सुनवाई करने के लिए कोई तैयार नहीं है। बाबा साहब अंबेडकर की तस्वीर लिए धरने पर बैठे इस दलित शोधार्थी का नाम रजनीश कुमार अंबेडकर है। रजनीश बीते लगभग एक साल से जमा किए गए अपने पीएचडी शोध प्रबंध को मूल्यांकन के लिए भेजने की गुहार लगा रहा है, लेकिन मनुवादी विश्वविद्यालय प्रशासन लगातार रजनीश की मांगों को अनसुना कर रहा है। अंततः थक हार कर उसे विश्वविद्यालय प्रशासनिक भवन के सामने धरने पर बैठना पड़ा है। रजनीश के साथ उनकी पत्नी और एक छोटी सी बेटी तथा दर्जनों छात्र छात्राओं ने धरना स्थल पर जाकर के रजनीश के आंदोलन का समर्थन किया है। बावजूद इसके विश्वविद्यालय प्रशासन की बेशर्मी का आलम यह है कि उसके कानों तक जूं नहीं रेंग रहा है और विश्वविद्यालय प्रशासन उल्टे धरना देने से रोकने की कोशिश कर रहा है, यानी मूल्यांकन नहीं करवाया जा रहा है। और जब छात्र आंदोलन पर बैठता है तो इसके बाद विश्वविद्यालय के द्वारा कहा जाता है आंदोलन खत्म कर दो और रजनीश को हटाने की कोशिश लगातार की जा रही है। महात्मा ज्योतिबा फुले एवं सावित्रीबाई फुले तथा बाबा साहब अंबेडकर की धरती महाराष्ट्र के Wardha में मनुवादी विश्वविद्यालय प्रशासन के इस शर्मनाक जातिवादी रवैये के खिलाफ RajNISHAMBEDKAR के इंसाफ के लिए इस लड़ाई को महाराष्ट्र सहित देश के सभी न्याय पसंद प्रगतिशील छात्र संगठनों को समर्थन देना चाहिए और विश्वविद्यालय में बैठे द्रोणाचार्य को एकलव्य के अंगूठे काटने की कोशिश में नाकाम करने के लिए आगे आना चाहिए। तमाम मांगे हैं RajNISHAMBEDKAR की, जिसमें पहली मांग है, मैंने अपना पीएचडी शोध प्रबंध मूल्यांकन करवाने के लिए दिनांक 26 मई 2022 को स्त्री अध्ययन विभाग महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय Wardha महाराष्ट्र में जमा कर दिया था। पीएचडी शोध प्रबंध जमा करने के तीन महीने बाद असंवैधानिक व अन्यायपूर्ण तरीके से शोध निर्देशक बदलने की प्रक्रिया की गई। अपने पीएचडी प्रकरण से संबंधित मैंने कई आवेदन पत्र एमजीएएच विश्वविद्यालय प्रशासन, यूजीसी, पीएमओ, एनसीएससी, राष्ट्रपति और एनएचआरसी को भेज चुका हूं।
दिनांक 26 तीन 2023 यानी 26 मार्च 2023 को पीएचडी शोध प्रबंध जमा किए हुए मुझे 10 महीने का समय बीत गया, लेकिन अभी तक कोई फैसला नहीं आया है और लगातार उन्हें मानसिक तौर पर परेशान किया जा रहा है। और 25 तीन 2023 को माननीय कुल सचिव महोदय को सूचना दिया कि मैं दिनांक 27 तीन 2023 को विश्वविद्यालय प्रशासनिक भवन के अंदर राष्ट्र निर्माता बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के बताए संवैधानिक तरीके और गांधी जी के सुझाए सत्याग्रह पर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठने के लिए विवश हो गया हूँ और अभी तक कोई भी यहाँ पर कार्रवाई नहीं की गई है और अभी तक रजनीश के साथ विश्वविद्यालय नहीं खड़ा है। रजनीश जबकि आंदोलन कर रहे हैं। और आखिर में वो लिखते हैं कि मेरी मांग है कि एम जी ए एच विश्वविद्यालय प्रशासन मेरे पीएचडी शोध प्रबंध का मूल्यांकन करवा करके जल्द उपाधि प्रदान करे। अब आप सोचिए, उनके बच्चे हैं, उनकी वाइफ है और तमाम वहाँ पर छात्र छात्राएं हैं जो उनको समर्थन देने के लिए लगातार पहुँच रही हैं, लेकिन विश्वविद्यालय प्रशासन के कान पर जू नहीं रेंग रहा है। मैं आपको तस्वीर भी दिखा रहा हूं, देखिए किस तरीके से RAJNISHAMBEDKAR के हाथों में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की एक बड़ी सी तस्वीर है और RAJNISHAMBEDKAR जमीन पर बैठे हुए हैं, सत्याग्रह कर रहे हैं, लेकिन विश्वविद्यालय प्रशासन ध्यान नहीं दे रहा है। और आपको पता होगा किस तरीके से रोहित वेमुला, पायल तड़वी, दर्शन सोलंकी को परेशान किया जाता रहा है। और रोहित वेमुला का मामला इतना बड़ा हो गया था कि MAYAWAti जो बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो हैं, उन्होंने राज्यसभा से इस्तीफा दे दिया था, क्योंकि लगातार दलितों के साथ, बहुजनों के साथ अत्याचार हो रहा है। और जो तमाम प्रोफेसर्स हैं वे लोग मनुवादी विचारधारा के लोग हैं, मनुवादी हैं, और वे लोग लगातार बहुजन छात्रों को परेशान करने का काम कर रहे हैं। बहुजनों को पढ़ने नहीं दिया जा रहा है। बहुजन जब किस तरीके से पढ़ाई लिखाई कर लेता है, आगे बढ़ने की कोशिश करता है, पीएचडी डिग्री लेने की कोशिश करता है, तो मूल्यांकन नहीं किया जाता, अलग-अलग तरीकों से उन्हें परेशान किया जाता है। और जब बहुजन छात्र आंदोलन बैठता है तो भी कोई सुनवाई नहीं की जाती। और इसीलिए मैं कहता हूं कि आपको जागरूक होना होगा, तभी आपका समाज पढ़ पाएगा, तभी आगे बढ़ पाएगा, क्योंकि बिना शिक्षा के कुछ भी संभव नहीं हमारे देश में। बाबा साहब ने कहा था, शिक्षा उस शेरनी के दूध के समान है, जो पिएगा वो गुर्राएगा। लेकिन यहाँ पर पढ़ने का अधिकार छीना जा रहा है, नहीं पढ़ने दिया जा रहा है। laxmanyadav ने लंबा चौड़ा पोस्ट किया है और अभी तक कोई भी एक्शन विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा नहीं लिया जा रहा है, जबकि कई दिनों से आंदोलन कर रहे हैं RAJNISHAMBEDKAR, फिर भी किसी कान पर जू नहीं रेंग रहा है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग शेयर कीजिए, जिससे पता चल सके कि किस तरीके से जो मनुवादी अध्यापक, मनुवादी प्रोफेसर हैं, वे लोग किस तरीके से जातिवाद का शिकार बहुजन छात्रों को लगातार बनाने का काम कर रहे हैं। और अगर आपके मन में कोई प्रतिक्रिया है तो आप लोग अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।